नमस्कार, आप देख रहे हैं MB NEWS 27। वैश्विक महामारी के प्रभाव ने आम लोगों के जीवन के स्तर के साथ साथ तस्करी तंत्र को भी काफी लंबे समय तक प्रभावित किया। इन दिनों कई थानों में प्रशासनिक व्यवस्था काफी सुस्ती और धीमी सी पड़ गई है। दिन प्रतिदिन देश के विभिन्न क्षेत्रों में अपराध काफी तेजी से बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। कई थाने में पुलिस प्रशासन को आवेदन देकर जानकारी देने के बावजूद भी कई दिनों तक टहलाते हुए सही समय पर प्राथमिकी दर्ज नहीं किया जाता, जिससे दोषियों या अपराधियों पर सही समय पर कार्रवाई नहीं हो पाती है तथा उसका मनोबल दिन प्रतिदिन पहले की अपेक्षा और अधिक बढ़ जाता है, जिसकी वजह से कई बड़ी अनहोनी घटना को दोषियों या अपराधियों द्वारा निर्भय होकर कानून को चुनौती देते हुए अंजाम दे दिया जाता है। कई थानों में कई घटना के घटित होने के बाद पुलिस प्रशासन द्वारा अंतिम क्षण में कार्रवाई की जाती है। स्थिति अब ऐसी बन चुकी है कि कई क्षेत्रों में तो अब देश की चौथे स्तंभ अर्थात मीडिया कर्मी भी पूर्ण रूप से सुरक्षित नहीं है। इन दिनों कई अपराधियों द्वारा मीडिया कर्मियों को भी जान से मार दिया जाता है, जो काफी दुखद और भयावह स्थिति को दर्शा रहा है। ऐसे क्षेत्रों में होने वाली इतनी बड़ी घटना पुलिस प्रशासन के रूप में लापरवाही और सुस्ती होने की नीति को दर्शा रहा है। हालांकि ऐसे पुलिस प्रशासन पर अब वरीय पुलिस प्रशासन द्वारा कई जगह पर विभागीय कार्रवाई तथा बर्खास्त भी किया जा रहा है। देश की वर्तमान स्थिति को ध्यान में रखते हुए वास्तव में देश के तमाम पुलिस प्रशासनिक व्यवस्था को चुस्त दुरुस्त होने की काफ़ी ज़रूरत है। सीसीटीवी कैमरा मॉनिटरिंग करते हुए तमाम अपराधियों या दोषियों को जल्द से जल्द पकड़ते हुए उसे कठोर से कठोर कार्रवाई की ज़रूरत है। इसी को लेकर बिहार के विभिन्न जिलों के हजारों की संख्या में सीटेट और बीटेट उत्तीर्ण छात्र शिक्षक नियोजन से लेकर नियुक्ति पत्र से संबंधित अपने तमाम मामला को लेकर चार दिवसीय धरना पर बैठे हुए हैं। जानकारी के मुताबिक इस धरना को देखते हुए बिना कुछ सूचना दिए कल पुलिस प्रशासन द्वारा छात्र छात्राओं पर लाठीचार्ज किया गया, जिसमें भगदड़ मचने से कई छात्र छात्राएं घायल भी हो गए। घायल में कई दिव्यांग छात्र छात्राएं भी शामिल हैं, उन्हें भी बख्शा नहीं गया। जानकारी के मुताबिक कई छात्रों के बैग, आवश्यक सामग्री, खाने पीने की सामग्री और पंडाल को भी तीतर बीतर कर दिया गया। इसके बाद छात्रों में काफी आक्रोश देखने को मिला।
कई को तो पुलिस प्रशासन द्वारा थाना पकड़कर भी ले जाया गया। विभिन्न जिला के छात्र छात्राओं और उनके अभिभावकों ने अपना वक्तव्य दिया है कि भयावह ठंड के प्रकोप में अलाव जलाने से लोगों को सिर्फ ठंड से राहत मिलेगी, लेकिन देश में बढ़ती हुई बेरोजगारी को खत्म करने के लिए सरकारी तंत्र में जो काफ़ी लंबे समय से कुहासा लगा हुआ है, उसे जल्द से जल्द रोजगार देकर खत्म करने की ज़रूरत है। तभी जाकर तमाम छात्रों का कल्याण तथा भविष्य निर्माण होगा।